बियाड एंट्रस टेस्ट का प्रीविएस यर जो MCQ questions थे, वो discuss कर रहे थे, next question लाइबरेरी की बारे नहीं है, question है, books in the library should we get, लाइबरेरी विच पुस्तका नू रखना चाहिदा है, किस तरह रखना चाहिदा है, under lock end की बंदगर देनी चाहिए, पहले जो statement है, stem है, उसका purpose जा जान ले, library का purpose जान ले, कि library इसलिए है, कि उसमें maximum knowledge, information वाले resources रखे हों है, books, journal, magazine, newspapers, तो वो इस किसी लिए रखे गए है, students के लिए, teachers के लिए, learner के लिए, learner के लिए, learner उन तक easily पहुँच सके, ये best system होता है, तो इसके साथ जो statement option मिलती होगी, वो right answer हो का वाकी round होगी, नहीं, उन तक पहुँच पाएंगे, according to open assess, ये ठीक है, कि open assess है, कि कोई भी एक, आप picture देख सकते हो, यहाँ पर, open assess में, कोई भी learner, books के पास जाता है, जो books उसे चाहिए, वो easily collect करता है, और उसको read करता है, reading room में जाके, okay, half-sared manner, mean के आप order menu, generally, generally, मान लेजिए, author-wise, subject-wise है, alphabetically है, जहाँ एक number system होता है, library का, उसके accordingly, coding system होता है, उसके accordingly, half-sared manner, it means कि कि किसी भी order में, arrangement में, books को लगाया नहीं गया, कोई order अगर होगा, तो easily assess होगी, तो ये answer गल्द बनता है, इससे हम और information collect कर सकते हैं, generally, library की division की जाती है, subject-wise हो सकती है, class-wise हो सकती है, इसके इलावा, हर library, एक coding system को apply करती है, उस पर भी question, interest test में, पूछा जा सकता है, coding system best पहुंसा होता है, ये पूछा जा सकता है, school library में, हमेशा ही, dv decimal classification, जिसे d, d, c कभा जाता है, ये question और कैसे पूछा जा सकता है, कि d, d, c, e, full form पूछी जा सकती है, dv decimal system, school की library के लिए best coding system कौण सा है, तो भी ये answer आएगा, United States में public library के लिए library of congress classification यूज किया जाता है, तो वापिस आगये हम third option पर, कि ये option 100% wrong होगी, क्योंकि library एक organized system है, अगर organized है, तो किसी order में होगी, किसी arrangement में होगी, जो हम बात करके आए हैं, तो ये गलत answer होगा, आप log में नहीं रखोगे, ये भी गलत answer होगया, beyond the assess, नहीं, assess पहुंच से, विद्यार्थ हैं पहुंच तो परे, विद्यार्थ हैं पहुंच which चाहिए है, इसलिए ये ये भी गलत answer होगया, और right answer कौन सा होगा, कि open assess, जल्दी जल्दी बच्चे, जो information है, knowledge है, उस तक पहुंच सके, next question, how will you encourage, underline कर लेना, जब भी कोई question solve करना है, MC को का, तो उसकी main stem में से, एक शबद, जहां, कोई वाकाँश है, phrase है, उसको underline कर लेना है, जैसे, मैंने encourage को कर लिया है, encourage बच्चे कैसे होंगे, कि library में जाए नहीं, सिर्फ जाके पढ़ें भी पढ़ें नहीं, वो information के लिए, एक तरह से intrinsically motivated हो जाए, जिसको constructivism में authentic learning कहा जाता है, अच्छा, encourage कैसे करेंगे, by telling, ये देखिए, मैंने एक शबद underline कर लिया, कि किसी को कोई चीज importance बताने से, वो ज्यादा motivate नहीं होता, हो सकता है, थोड़ा, थोड़ा हो सकता है, छोटा टिक लगाया है, इसको गलत नहीं बोल सकते, यहां, जो हमारे पास option है, उन में से इस जोटा सा किक लगाया है, second है, give the students some books for study at home, हाँ, थीक है, दे सकते हैं, पर कि यह क्या, आप शोर कर सकते हो, कि घर जाके बच्चे उन कुताबों को, बुक्स को पढ़ेंगे, यह शोर नहीं है, अगर बच्चे हमारे सामने ही पढ़ते नहीं है, तो घर जाके कैसे पढ़ें है, तो छोटा टिक है, हाँ, issue करना, उनको books allow करना, देना, यह अच्छी बात है, अगर किसी बच्चे का already interest है, वो किसी का होता है, वो book उसे issue की जाती है, वो read करेगा, लेकिन अगर आप books restitute करते हो, allow करते हो, तो यह दोरी नहीं है, कि हर बच्चा घर जाके बढ़ेगा, take the student to the library during the vacation or holiday, holiday में कोई library जाना चाहेगा, जा playground में, जा mobile के पास जाना चाहेगा, बच्चे enjoy करना चाहते है, enjoy उनको पता है, vacation में के लिए, उनको freedom होती है, तो library में कोई जाने की इच्छा नहीं रखीगा, हाँ, ले जाना चाहिए, इसके लिए positivity है, yourself, next answer क्या है, option, yourself, teacher खुद library में study करे, all along with the student, हाँ, ये अब अच्छा है, क्योंकि सारे students, library में उनके सामने हैं, और वो खुद model बन गए है, modeling की, अलबर बांदरा की थूरी ये कह रही है, कि model को follow किया जाता है, तो teacher खुद पढ़ रहा है, supervise भी कढ़ रहा है, और library में information है, उसको assess करने के किसी book को ढूंडने के लिए, किसी journal magazine को ढूंडने के लिए, उनकी वहाँ पर help भी कर सकता है, तो that is why ये best option है, इसको right answer में रखेंगे, next question है, books should be issued to the student from library, करने चाहिए, yes, क्या रून लखना है उसका, number 1, for unlimited time, अगर unlimited time, ये excessive हो गया, unlimited time के लिए किसी को books, सभी बच्चों को दे दी गई, तो एक बच्चे ने, माल लेजे, 10 books हैं, कोई खास subject की, तो next बच्चे ने, अगर वही book use करनी है, तो वो use नहीं कर सकेगा, अगर हम कोई specific time period रखेंगे, माल लेजे, 14 days रखेंगे हैं, तो 14 days में return होती है, book return होके, वो जो issue करने वाला है, librarian है, वो देखता है, क किसी और को urgent चाहिए, तो वो उसको distribute कर सकता है, it means equality का principle है, equity का principle है, वो दोनों ही यहाँ पर apply हो सकते हैं, तो specified number of days यहाँ पर अभी तक best answer है, बड़ा तिक लगा रहे हैं, तो यह कितने दिन, normally, 14 days, 2 week के लिए होता है, as long as, next option है, as long as student want to redeem them, वो जितना time time चाहते हैं, तो यह एक अच्छी आदत नहीं है, क्योंकि हम होई भी भूक किसी के लिए पास से लेके रखते हैं, शायद एक दिन, दो दिन पढ़ते हैं, उसके बाद कई बार तो 10-10 महीने वहाँ पड़ी रहती है, तो यह भी नहीं है, यह भी पहले से मिल रहा है, यह वीख है, यह व अंसर B है यहां पर, next question है, right to free and compulsory education for children between age to offer 6 to 14, has been inserted in Indian constitution as, यह clearly article 21A, अगर यहां A भी आता है, तो A इसका right answer है, देखिए, इससे पहले यह article 45 में था, जो वो directive principles थे, यह directive principle के अंदर है, तो directive principle में यह जरूरी नहीं है, state को सिर्फ suggestion है कि यह अच्छा काम किया जा सकता है, मतलब कि जो 6-14 साल के बच्चों को free education दी जानी चाहिए, लेकिन state के यह compulsory नहीं है, अब यह RT act pass हो गया है, अब यह compulsory भी आ गया है, article 21 में, तो यह यह option थी state के लिए, यह option नहीं आँ, उसके लिए भी compulsory हो गया, तो यह answer, यह normally बड़ा question पूछा जाता है, RTE के लिए जो एक दो और question है, RTE के बारे में यह slogan भी पूछा जा सकता है, किसके साथ जोगता है, सब पड़े, सब बड़े, तो सरब सिक्षा अभ्यान है, सरब सिक्षा अभ्यान भी right to education को अचीव करने के लिए, अभ्यान चलाया गया हो, उसकी different बात करेंगे, different video में बात करेंगे, अच्छा और क्या हम जान सकते हैं, यह इतनी history है, लेकिन हमारे लिए question क्या पूछा जा सकता है, कौन सी amendment के अनुसार, Indian constitution की amendment के अनुसार, RTE Act, 18.6, यह right answer होगा, और question बन सकते हैं, इसमें क्या हुआ था provider RTE Act, fundamental right, 614 year, part 3, part 3, यह question कुछा जा सकता है, of the constitution inserted in 21A, 2002 में, लेकिन यह बात याद रहे, कि अभी यह पार्लिमेंट में पास नहीं हुआ, पास कब हुआ, 2009, 4 अगस्त को पास हुआ, तो अगर यह question कूछा जाता है, कि यह act कब पास हुआ, तो यह होगा, 2009 को, 4 अगस्त 2009 को, और अगर यह पुछा जाता है, कि यह implement, come into force, कब हुआ, 1 April 2010 को, यह 3 question different गरा के पुछे जाते हैं, normally आपको यह दो question पुछे जा सकते हैं, और क्या information है, कि मैं 2014 को Supreme Court ने एक रूल पास किया, कि RTE Act is not applicable to minority institutions. Next important question आपके लिए बनता है, कि अब 45 जो पहले right to compulsory, free and compulsory education बोली जाते थी, तो अब 45 जो article है, उसमें क्या लिखा है, अब 45 में कौन सी provision है, provision for early childhood care and education, तो children below the age of 6 year, यह दो तिन question आपके बनते हैं, article 45, उसको associate करें, C, C, E, C, और 6 साल से पहले बाले बच्चों इसमें कवर हो रहे हैं, 45 में. Institute of Advanced Study is located at, इसका simple first answer, यह knowledge based answer है, शिमला में है, ऐसे ही कि इंडिया में कुछ बड़े ही unique school है, जो आपके interest test में पूछे जा सकते हैं, फॉर एक्जमपल, लॉक्टक लेक स्कूल, यह कहां है, मनिकुर में है, चिराग स्कूल, उत्राकंड में है, तब प्लेटफॉर्म स्कूल, यह लदा important है, बिहार में, क्योंकि बिहार में literacy level बहुत इंडिया का lowest level है, तो बिहार में प्लेटफॉर्म स्कूल, और yellow train स्कूल, तामिलाग्डो में, और smart school, महराष्टा में, यह school पूछवे जा सकते है, unique level field school, वेस्ट बंगाल में, the next question है, the national flagship program of education, SSA, SSA की फुल फॉर्म कहा है, सर्वशिक्षा अभ्यान, for universalization of elementary education के लिए, जो पीछे बात करते हैं, RTE, और उसके लिए program, सर्वशिक्षा अभ्यान, चुलाया गया है, तुराइट अंसर इसका यह है, universalization of secondary education, secondary education अगर आता है, तो उसके लिए, राज्चिये माध्मिक शिक्षा अभ्यान, रमसा इसे बोला जाता है, special education in primary school, यह कोई response नहीं है, सीधा गलत है, special secondary academic program, वैसे गलत है, तो यह दो राइप है, यह लेकिन secondary के लिए, सर्वशिक्षा अभ्यान नहीं था, elementary के लिए था, तो यह राइट जान सर, next question है, internal assessment is desirable because, internal assessment आपको पता है कि जो बच्चा classroom में, school में, laboratory में perform करता है, exam में perform करता है, उसके behavior प्लस उसकी learning के प्रती attitude और उसकी performance जो होती है, उसको continue years observe किया जाता है, by teacher और उसके base पर, वो कुछ scores या marks देता है, तो यह क्यों desirable है, it helps to improvement in the aggregates, याग रखना है हमारे पास, जो school system है, जा education है, किसके लिए काम करता है, scores के लिए, marks के लिए, बच्चा maximum marks देन करे, hundred में से, 94.7%, ऐसे यो तरह स्कूल में, लेकिन purpose क्या है, learning है, उनकी performance है, behavioral change है, modification in behavior है, उनकी thinking को change करना है, positively change करना है, उनने critical thinker, उनने creative thinker, उनने life skills उनने develop करने, तो यह सारा learning के इर्दिकिर्द है, तो it helps to improvement in aggregate score, जब भी marks जहाँ score की बात अब की जाएगी, it means के वो weak option है, okay, it creates a fear, आप फियर देखिये negative, मैंने underline किया है, जो decision बना रहा है, जो option आपकी, यहाँ पर score था, यहाँ पर fear है, आप school में fear पैदा करने के लिए यह बच्चे को बेजा जाता है, वहाँ enjoy करने के लिए, learning करने के लिए, जीवन के लिए, तयार होने के लिए, जोन डेवी ने तो यहाँ तक कह दिया था, के education is life in itself, यह quotation में पूछी जा सकती है, जोन डेवी की बड़ी popular quotation है, तो यह भी option गलत हो गया, यह sport के लिए तुड़ा week हो गया, it gives weightage to the classroom performance, अब यह performance शेवत जो है, लगने के बिलकुल करीप चला गया, during the entire session, yes, दूसरा देखिए, week यह question क्यों है, तूकि यह option जो है, यह इतनी लंबी है, यह भी इतनी लंबी है, यह justify करने के लिए कितनी लंबी बन गई, तो right answer सीधा यह बन रहा है, के weightage दी जा रहे है यह performance को सारी साल की, it makes the teacher more powerful, तो internal assessment में, जा school system में teacher को powerful करने के लिए नहीं यह system बनाया, यह learner की learning के लिए school system बनता है, तो internal assessment according to school system के aim के मताबिक होगा, तो teacher को powerful बनाना aim नहीं है, internal assessment का, next है, school is the nature of form of the society, यह बड़ी quotation है, जान डेवी की, तो right answer इसका सीधा यह हो गया, जान डेवी का, जान डेवी की यह quotation है, आप इसको, मतलब दूसरी तरह भी यह question पूछा जा सकता है, और जान डेवी का most popular question काउन से बनते हैं, के school and society book किसके द्वारा लिखी गी जान डेवी के द्वारा, democracy and education क जान डेवी के द्वारा, कहां तब लिखी गई है, वैसे यह पूछाने जाएगा, American pragmatist, यह pragmatism एक philosophy है, जो जान डेवी उसके major जो है, leader है, philosopher है, तो उन्हें में ही यह कहा था, के school is a miniature reflection of society rather than individually, quotation कुछ ही जा सकते हैं, इसलिए डिसकस की यहां पर वापिस चलते हैं, all round growth and development of child implies to, वैसे आप रहन का मतलब जो है, जो dimensions है न, इनको समझ लीजिए, dimensions of personality, यह learner, dimensions, domains, areas, कई शेविस के लिए use होते हैं, वो क्या है, फिर्स्ट फिजिकल, okay, emotional, okay, जिसे cognitive भी बोल जते हैं, cognitive, okay, यह शागत बार-बार में डियेड करोगे तो आप उसमें आएगे, emotional, co-effective, जो physical, motor जो होती है, motor activity, उसको cognitive, ठीक है, इसके इलाबा कौन से आगे, moral, कहल भर्जिकी फिरी, आप पढ़ोगे आगे चलते हैं, social, तो सारे aspects, all around किसे बूला जाता है, सभी aspects को साथ-साथ में लेके चलना है, ऐसे नहीं है कि, सोमवार को physical development होगी, मंगलवार को emotional development होगी, ऐसे नहीं है, कथी होगी, holistic development, all around development, यही question कुछा गया है, all around growth and development of children implies true, development of home and, यह दिखे कितना wrong option साफ है, जब आप जब कोई stem पढ़ते हो, तो यह आपने child के बारे ने कुछा गया, तो child के बारे में यहाँ बात ही नहीं की गी, यहाँ development of home और school की बात है, गलत है, development of different organs of body, यह एक intervention लीबात ही, child body, mind and spirit, महात्मा गांदी की जो education की definition है, उसमें से यह डाला गया है, option, development of good habits, ठीक, तो right answer हमारा C है, ऐसे महात्मा गांदी की definition ही कुछ ही जा सकती, आपको definition दी जाएगी, by education I mean an all-round drawing out of the best in the child and man, body, mind and spirit, यह किसके दोरा दी गई, महात्मा गांदी जी, यह तो, यह क्योंकि most popular definition जो B.I.E.D. में करवाई जाती है, तो that is why यह naturally किसी दख से L.C.P. में कुछी जा सकती है, अगर रिग्वेट की देखनी है तो इतना याद रखिये, रिग्वेट की selfless, इतना याद रखिये, selfless की बात की कॉटलिया ने country की बात की, ठीक है, केफ और कॉटलिया केफ और country यह association बना रहा है अगर आपने याद रख रही है, एक विवेका नंदी है, इनका मैंने manifestation रखा है याद, के अंदर से जो है, educational means of manifestation, अंदर जो सब कुछ है, उसको present करना, बाहर लाना, इन divine perfection already existing in man, लेकिन इन्होंने spiritual बात कर दी है, कि divine perfection जो आपके अंदर है, उसको बाहर निकालना है,